में। तो मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कन्या भोजन के तुरंत बाद क्यों नहीं करनी चाहिए सफाई, और साथ ही साथ कन्या भोजन से जुड़ी हुई बहुत सी बातें जो ध्यान देनी चाहिए वो सारी बातें आज इस वीडियो में बताऊंगी। अंत तक जरूर बने रहें। Navratri के दौरान कन्या पूजन का विशेष महत्व होता है। इस दौरान लोगों द्वारा घरों में कुल देवी देवता की पूजा की जाती है और साथ ही माता रानी की तो पूजा होती ही है। किसी के घर में सप्तमी तो किसी के घर में अष्टमी का पूजन होता है। इस दिन भक्त माँ के स्वरूप में कन्या भोजन कराते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि इस दौरान कई बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इस बार चैत्र Navratri की अष्टमी और नवमी के दिन कन्या भोजन कराया जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि इस दिन हमें क्या-क्या बातें जो है ध्यान में रखनी चाहिए, सारी सावधानियां जो इस दिन हमें करनी चाहिए। तो चलिए आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आइए मित्रों, कन्या पूजन के दौरान किन-किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए उसके बारे में हम बताते हैं। सम्मान पूर्वक कराएं कन्याओं को भोजन। नेक्स्ट, आप जब भी घर पर कन्याओं को भोजन पर बुलाएं तो सीधे भोजन ना कराएं। पहले कन्याओं के चरण को धोएं, उसके बाद कन्याओं को पूर्व दिशा की ओर मुख करके साफ आसन पर बैठाएं। इसके बाद उन्हें कुमकुम और चावल का टीका लगाएं। सभी विधि विधान करने के बाद ही कन्याओं को खीर, पूड़ी, सब्जी और हलवा चने का प्रसाद ग्रहण करने को दे। इस दौरान इस बात का ध्यान रखें कि उन्हें जरूरत के अनुसार भोजन करने दें। भोजन खाने के लिए जबरदस्ती ना करें। तो मित्रों, कन्या पूजन में हमें और कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान देनी चाहिए कि कन्याओं को कौन-कौन सी चीज़ें भेंट में दे विदाई के समय। आप कोशिश करें कि जब भी कन्याओं को भोजन कराएं और उसके बाद उन्हें उपहार दें तो अपने सामर्थ्य के अनुसार उपहार दें। कोशिश करें कि उन्हें लाल चुनरी, मिठाई, बर्तन या सिक्के भेंट किए जाएं। इसके बाद उनके पैर पड़कर उनसे आशीर्वाद लें। अगली ज़रूरी बात जो हमें ध्यान देनी चाहिए कि कन्या पूजन में जहाँ तक संभव हो सके दो से दस वर्ष तक की कन्याओं को शामिल किया जाना चाहिए। इतना ही नहीं, कन्या पूजन में कम से कम नौ देवियां जरूर होनी चाहिए। इन्हें माँ का स्वरूप मानने से माँ का आशीर्वाद आपको मिलता है। मित्रों, इसके अलावा भी कुछ और विशेष बातें हैं कन्या पूजन में जिसे हमें ध्यान देना चाहिए। घर पर जब भी कन्या का पूजन करें, आप कन्याओं को बुलाएं, उन्हें अपमानित ना करें, किसी भी कन्या को डांटे नहीं, पूरी श्रद्धा भाव से उनका पूजन करें। भूल कर भी कन्याओं को बासा भोजन ना कराएं, ये बेहद अशुभ माना जाता है। इस बात का भी ध्यान रखें कि कन्या पूजन के तुरंत बाद सफाई ना करें।
आप अगर कन्या को भोजन नहीं करा पा रहे तो भोजन को भेज कर भी दान किया जा सकता है, यानी कि आप मंदिर वगैरह में दे आएँ, वहाँ आप दान कर दें तो पंडित जी जो हैं वहाँ कन्या भोजन करा देंगे। दूसरा, इस दिन भोजन में लहसुन और प्याज बिल्कुल भी ना डालें। और आपको क्या करना है कि कन्याओं को भोजन कराने से पहले भोजन को चखकर यानी जूठा कर कर नहीं रखना है, यानी कि अंदाजे से उस दिन आपको खाना बनाना है। कन्याओं को प्रसाद देने के बाद ही भोजन ग्रहण करें, तब तक आप कुछ भी भोजन नहीं करेंगे। तो मित्रों, कैसी लगी आज की जानकारी कमेंट्स में ज़रूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर कर ज़रूर जाएं और कमेंट्स में जय माता दी लिखें और अगर हो सके तो फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर ज़रूर करें। और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो बेल आइकन प्रेस कर कर सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ। जल्दी मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। माँ लक्ष्मी की कृपा आप सब पर बनी रहे। जय माँ लक्ष्मी।